धबराने की कोई ज़रूरत नहीं मेरे बेटे की एंट्री मतलब एंट बदमाशों को डिसेंट नहीं पुश्पाचू को बनाने की है ये तीन वजह आखिर क्यों बनाई जा रही है पुश्पाचू फिल्म को बनाने की क्या है तीन कारण कुछ फिल्मी कैरेक्टर ऐसे होते हैं जो हमारे माइंड पे पूरी तरह से चा जाते हैं और ऐसा ही एक ही कैरेक्टर है जिनका कहना है कि कुछ भी हो पर मैं जोकेगा नहीं साला इस डायलोग से आप ये सब समझ ही गए होंगे कि हम किस की बात कर रहे होंगे जी हाँ हम बात कर रहे हैं पुश्पा राज की और शायर इसलिए फिल्म के मेकर्ज ने फिल्म के दूसरे पार्ट याने पुश्पा टू की भी अनाउंस्मेंट कर दी जिसके बाद फैंस का सबसे बड़ा सवाल ये था कि आखिर क्या होगी पुश्पा टू की स्टोरी तो चलिए आज आपको बताते हैं कि क्या होने वाली है पुश्पा टू की स्टोरी जी हाँ अगर आपको याद ना हो तो फिल्म के पहले पार्ट में रेड सैंडल बुट की कहानी दिखाई गई थी जिसके आज पास ही पूरी फिल्म की स्टोरी थी तो उसी के बॉस को पुश्पा में में विलिन की रूप में इंट्रिउस किया जाने वाला है जी हाँ इस बार पुश्पा का सामना एक नहीं बलकी दो-दो विलिन से होने वाला है और दूसरी बात ये है कि जैसा कि हमने आपको बताया था कि फिल्म के शूट को के जिएफ-टू के शूट के वज़े से रोग दिया गया था क्योंकि फिल्म के डारेक्टर स्टोरी में कुछ चेंजेस चाहते थे तो शायद फिल्म में KGF और पुश्पा का मैश अप यानि दोनों फिल्मों की स्टोरी और आक्टर्स को एक साथ रख के भी कोई स्टोरी बनाई जा सकती है या शायद KGF 2 से ही लिया जाए फिल्म के दूसरे और में विल्लन को तो अब देखना ये है कि आखिर क्या होती है पुश्पा 2 की स्टोरी और क्या पुश्पा 2 तोड़ पाएगी पुश्पा का रेकॉर्ड खेर ये तो फिल्म और फिल्म के शूट रिलीज टोरी और कास्स से जूड़ी कुछ बाते पर आप हमें कमेंट करके सेक्शन में जरूर बताएगे कि आपको कैसी लगी इस फिल्म से जूड़ी हमारी अमेजिंग इन्फोर्मेशन और आपको क्या लगता है कि फिल्म में दूसरा विलिन की इंट्री से क्या और भी इंट्रेस्टिंग होने वाली है फिल्म के स्टोरी और सबसे इंपॉर्टन सवाल ये कि क्या आपको भी है फिल्म पुश्पाटू के ट्रेलर का पीस सबरी से इंतसार तो ऐसे ही फिल्म इंग दस्री से जुड़ी चटपटी और इंटरस्टिंग खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए